नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार्ग आज हम बात करने वाले हैं लॉंग की और लॉंग जिसको हम बहुत ज़्यादा पवित्र मानते हैं लॉंग से आप बहुत सारे प्रयोग करके जीवन को खुस हाल बना सकते हैं लॉंग का प्रय के स्वास्त के लिए अच्छा नहीं होता बलकि इसका जोतिसी उपाय करके आप अपने जीवन को बहतर कर सकते हैं आप अपनी किस्मत को बदलने के लिए सपनों को पूरा करने के लिए लॉंग के कुछ आसान उपाय अपना कर जीवन में खुछ या फिर से प्राप्त कर सकते ह तो आज हम आपको बहुत सारे उपाय बताएंगे पीडियो के अंतक बने रहें और सबसे पहली बात अगर आपके जीवन में सत्रू बिरोधी बहुत जादा आपको परिसान कर रहे हैं आपको लगता है जैसे उनकी वजह से आपका जीवन में बिस गुल रहा है तब ऐसे में आप महला हों या पुरुस हों एक काम करें लॉंग फूल वाली लॉंग यानि बिल्कुल साबूर तुटी फुटी भी मत लीजिएगा दो लॉंग नियमित रूप से अपने घर में ही पुजा स्थान पर माद दुरुगा को अरपित करें और जैसे आज आपने अरपित किया तो अगले देनी यानि कल उस लॉंग को उठा लें और फिर से फ्रेस दो लॉंग अरपित कर दें यह जो आपने लॉंग उठाया हुआ है ना इस लॉंग को आप घर से जब बाहर निकलते हैं तो एक लॉंग पॉकेट में रख लें एक मुव में लेके निकल जाएए आपके सत्रू विरोदी चाहकर भी आपका बाल भी बाकर नहीं कर पाएंगे और जो दूसरा लॉंग पॉकेट में है उसको भी बाद में खा लीजि हैं एक ऐसे उपाई के बारे में जो आपके घर का वास्तु दोस्दूर करता है आपके घर के नकात्मक उर्जा को नस्ट करता है बहुत सिंपल है सनीवार की साम याद रखिए साम के समय यानि अंधिरा होने के बाद आप पांच लॉंग लीजिए तीन कपूर लीजिए और कि लहर उठने लगे तब इसको आप अपने पूरे घर में घुमाईए और जो यह राक है ना इसको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर फैला दे आप चाहें तो इस राक को सुरक्षित रख लें और रोज थोरा सा जल में चीटे मार डालके एक चुटकी डाल दें और अप जीवन में बहुत कस्ट बढ़ जाते हैं कई बार आपके जीवन में लगता है जैसे सब कुछ तबाह हो गया है अब ऐसे में क्या करेंगे बहुत सिंपल है अगर बार बार आकस्मिक रूप से जीवन में परिसानिया आने लगे तसमत जाएए कि राहू के तू आपकी लग ले और ले जाकर सिवलिंग पर अर्पित कर दें ये सुबह से साम तक आप कभी भी कर सकते हैं और सनी बार के सनी बार ये उपाय कुछ दिनों तक करें राहू के तू का प्रभाव जो दूस प्रभाव है वो समाप्थ हो जाएगा और घर में एक बार फिर से आनंद और खुसाली आ जाएगी आप चाहें तो अपने पॉकेट में लॉंग रखना सुरू कर दें इससे भी आकस्मिक दुरगटनाओं से आकस्मिक परिसानियों से सुरक्षित बचे रहेंगे सुरक्षित बने रहेंगे तो बहुत सिंपल है लेकिन कई बार क्या होता है ना आपके घर में पैसे ही नहीं ठीकते बरकत ही नहीं होती अब जीवन में बरकत ना हो पैसे ना ठीके तो खुसिया तो यहीं समाप्त हो जाती है अब धन की बिर्दी होने के लिए क्या करेंगे आप भगवान की अराधना तो करते ही होंगे आप अपने पूजा स्थान में ही मा लक् नहीं कर पाते हैं तो कम से कम हर सुक्रवार के दिन करें और पांच या दखेगा पांच लॉंग आप और पांच कौड़ी लाल कपड़े में बांध कर अपने तिजोरी में या आलमारी में भी सनीवार के दिन रख लें यानि सुक्रवार के दिन दो कली गुलाब की पंखुड को अरपीत करें नियमित रूप से कीजिए और सनी बार के दिन पांच कली लौंग की आप पांच कोड़ी के साथ लाल कपड़ी में बांध कर रख लीजिए तीजोरी में इससे घर में बरकत आती है अगर किसी ने कुछ किया है तो वो समाप्त हो जाएगा जीवन में जब मिहनत करने के बाद भी उसका फल नहीं मिले तब थोरत सा मन परिसान हो जाता है थोरत कष्ट बढ़ जाता है अब ऐसे में तमाम आर्थिक परिसानियों से बशने के लिए आप सनीवार के दिन हनुमान जी के सामने एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और ये जब दिया जलाएगा आप तो उसमें दो लॉंग डाल दीजिएगा और हनुमान चालीसा का पाठ करें यकिन मानिए हनुमान जी को अपनी समस्या बताने के साथ ही आपके जीवन के तमाम जो कस्ट है वो दूर होंगे लेकिन कुछ सनीवार लगातार कीजिए कम से कम पांस सनीवार तो जरूर कीजिए ये उपाय आपके जीवन के कस्ट कमेंगे और जीवन में एक बार फिर से बरकत होने लगेगी तो इस तरह से आप देवी देपताओं को भी मना सकते हैं कई बार होता है घर में रोग सोक बढ़ जाते हैं कई बार आपके बैपार की तरक्की खत्म हो जाती है अगर आपका बैपार अच्छे से नहीं चलता है तरक्की नहीं हो पा रही है तब आप अपने घर में गनेज जी की तस्वीर के सामने एक सुपाडी और एक लॉंग रखें और जब आप अपने रोज नहा कर रखें जब आ जब वापस आएं घर लॉंग आप खा लिजा राम से जब घर वापस आएं तब इस सुपाड़ी को फिर से गनेश जी के सामने रख दीजिएगा आप यहीं सुपाड़ी को आप बार बार यूश कीजिए कोई दिकत नहीं है लेकिन लॉंग हर बार आपको चेंज करना जैसे क इस सुपाड़ के सबसे अंधेरे कोणे में रख दें यकीन मानिये नकारतमक सक्तिया दीरे धीरे समाप्थ हो जाती है यह बहुत simple है बहुत आसान है आप कर सकते हैं कही बार क्या होता है आप कही interview देने जा रहे हैं या फिर कोई भी जरूरी काम से जा रहे हैं तो घर से निकलते समय दो long मूँ में लेके ही निकले और जहां पर आप interview देने गया हैं वहां पर आप interview देने के पहले उस long को fake दे किन मानिये सफलता के percentage बढ़ जाते हैं तो बहुत simple है आप कीजिए कई बार क्या होता है न आपने किसी को पैसा दिया है अब लेने के समय तो हर कोई इतना मीठा से बात करेंगे लगेगा आपके सिवा उनके सिवा आपका और कोई है भी नहीं और जब पैसे ले लेते हैं त अपनों के साथ धन के लेन देन में परिसानी आ जाती है अब क्या करेंगे जिस बैक्ति ने आपका धन लिया है न आपको उपाया जरूर कीजिएगा देगे किसी भी अमवस्या के दिन रात में 21 लोंग कपूर के साथ जला कर मालक्षमी के मंतर का जब करें आपका फसा इसा पढ़ते वे लोंग को इस नीमू में गड़ा दे और फिर इसको आप अपने कहीं भी सरसे वार कर पैर तक सरसे पैर तक वार लीजिए या सिर्फ सरसे भी वार लीजिए और कहीं भी आप डिक्ष के नीचे रख दे ऐसा करने से भी जीवन की जो परेसानिया है जो अव करेगा किसी भी सनीवार के दिन एक लॉंग अपनी हाथ में ले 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 अब इस लॉंग को आप अगर आपको लगे कि घर में किसी ने कुछ कर दिया है तो सभी परिवार के सदस्यों के सर से पैर तक उल्टा साथ वार बार ले उल्टे हाथ से और अपने घर के मुख्य लेंगे हर हर महादेव